And here we go. This is Rishabh Roy, mentor for Kautilya batch. कैसे हो राजा? ऑल वेल एंड सेट। एक सबसे बड़ा बच्चे क्वेश्चन रहता है कि सर Kautilya batch हमें कैसे हेल्प करेगा 95 प्लस परसेंटेज लाने में इन 12th। सबसे पहले बेटा ये batch is the most detailed batch जो आपको अवेलेबल मिल रही है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग, ये एक रेगुलर बैच है जिसमें आपके रोज लाइव क्लासेस होंगे। परफेक्ट। उसके अलावा लाइव क्लासेस लेगा कौन? लाइव क्लासेस लेने वाले वो फैकल्टीज है जिनके पास एक्सपीरियंस है, उनके पास उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का इन डेप्थ नॉलेज है। Like if I talk about myself, by qualification I am a chartered accountant और मैं आपका अकाउंटेंसी का सब्जेक्ट टेकअप करूंगा। परफेक्ट। तो यस, आप ये बोल सकते हो कि Kautilya batch के अंदर जो भी फैकल्टी है उनका उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का इन डेप्थ नॉलेज है, तभी वो आपका उस सब्जेक्ट टेकअप किया है। परफेक्ट। उसके बाद ये तो हो गया फैकल्टीज के बारे में। फैकल्टीज के बाद सर हमारा कंसर्न ये आता है कि हमारे अगर डाउट्स रहे तो हम कैसे रिजॉल्व कराए जाए। मैं आपको अभी दो ऑप्शन बताता हूं। यहां पे आपको लगेगा कि हां बॉस इट्स समथिंग बिग। देखो राजा, अगर मैं आपके डाउट्स की बात करूं तो डाउट्स आपको हर लेक्चर के बाद आ सकते हैं। बिल्कुल सर, ऐसा भी हो सकता है कि हमने लेक्चर देखा और हमको डाउट आ गया। अगर आपके पास लेक्चर के बाद आपको तुरंत डाउट आ रहा है, डाउट इंजन पे आप पूछ सकते हैं और जो डाउट आप डाउट इंजन पे पूछते हैं वो 24 टू 48 आवर्स के अंदर रिप्लाई किया जाता है। परफेक्ट। एंड एट टाइम्स मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपके डाउट पढ़ता हूं, अगर मेरे को डाउट ऐसा लगा कि बहुत सारे बच्चों का डाउट है या कुछ बच्चों को वहां पे क्लैरिटी नहीं है, तो मैं वो सेम डाउट नेक्स्ट डे के लाइव सेशन में टेकअप कर लेता हूं। वो नेक्स्ट डे के लाइव सेशन में टेकअप हो जाता है। और ये हर फैकल्टी, ऐसा नहीं है कि आपके डाउट्स पढ़े नहीं जाते, फैकल्टी भी पढ़ता है कि आपको एग्जैक्टली बच्चों को कहां डाउट जा रहा है। एंड इन केस कुछ बच्चे हैं जिनको कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट या टॉपिक के अंदर डाउट जा रहा है, फॉर एग्जांपल मैं अकाउंट्स की अगर बात करूं तो अकाउंट्स में हो सकता है छोटू सा टॉपिक है गुडविल, उसमें जो कैलकुलेशन आया वो नहीं समझा और मुझे लग रहा है ऐसे 3 4 8 बच्चे हैं जिन्हें वो नहीं समझ रहा, तो मैं अगले दिन वो लाइव सेशन ले लूंगा ताकि यूनानिमसली मास बहुत सारे बच्चों के लिए वो एक साथ कवर हो जाए। बस इतना ही डाउट के लिए नहीं। आपका जब चैप्टर एंड होता है, आपका जब चैप्टर एंड होता है तो आपको एक फॉर्म दिया जाता है, एक गूगल फॉर्म दिया जाता है जिसमें आप क्वेश्चन वाइज, जिसमें आप क्वेश्चन नंबर वाइज अपना डाउट वंस अगेन आप पुट अप कर सकते हैं कि sir so and so question मुझे पूरा नहीं समझा या सो एंड सो क्वेश्चन है मुझे ये पर्टिकुलर एडजस्टमेंट नहीं समझा, सर एक बार इसे आप ले लीजिए। तो आपका एक अलग से चैप्टर के एंड में लाइव डाउट सेशन होता है।
सो यस, अगर आपको डाउट आ रहा है तो डाउट इंजन है, उसमें आप पूछ सकते हो। डाउट इंजन में आपने पूछा, फैकल्टी पढ़ता है, अगर फैकल्टी को लगता है कि भाई ऐसे तीन चार नहीं आठ नौ बच्चों का डाउट है, इतनी बड़ी बैच में अगर आठ नौ बच्चों का भी डाउट है, वो नेक्स्ट डे के लाइव सेशन में कवर हो जाता है। उसके बाद आपको लग रहा है कि हाँ हमारा चैप्टर बहुत अच्छा गया, but once in a blue moon आपने बुक खोला, कोई और बुक खोला, let's take मैंने टीएस ग्रेवाल से पढ़ाया, आपने डीके गोयल खोल लिया। मैं अकाउंट स्पेसिफिक से एग्जांपल दे रहा हूं क्योंकि मेरा अकाउंट्स डोमेन है, ओके, ये हर सब्जेक्ट पे अप्लाई होता है। लाइक आप एमएल अग्रवाल मैथ्स के लिए यूज कर रहे हो, आपने आरडी शर्मा का कोई क्वेश्चन देख लिया, परफेक्ट, तो आप वो क्वेश्चन इस लाइव फॉर्म में पुटअप कर सकते हो और वो क्वेश्चन का हम लाइव डाउट सेशन लेंगे। सो, आपके डाउट्स 110% हर डाउट आपका सॉल्व होगा, वो भी प्रॉपरली स्ट्रीमलाइन तरीके से। ऐसा नहीं है कि भाई हम बाद में डाउट सॉल्व कर रहे हैं ना, ऐसा नहीं होगा। इसके बाद ये तो हो गया आपके डाउट्स के बारे में। अब अगर मैं डेली प्रैक्टिस की बात करूं, यार मैंने तो आपको एक चैप्टर पढ़ा दिया, ये चैप्टर का एक टॉपिक पढ़ा दिया, अब मैं चाहता हूं कि आप प्रैक्टिस करें डेली उस चीज को। जैसे ही मेरा टॉपिक खत्म हुआ उसके बाद जस्ट लेक्चर के बाद आपको डीपीपी दिया जाएगा, डेली प्रैक्टिस पेपर। ये डेली प्रैक्टिस पेपर आप सॉल्व करें और आपके जो भी डाउट है डीपीपी में, आप वंस अगेन अपने डीपीपी के भी डाउट्स पूछ सकते हैं सेम प्रोसेस से, या तो डाउट इंजन में, या तो आप नेक्स्ट डे के लाइव सेशन में वो चीज कवर हो सकती है, या उसके लिए गूगल फॉर्म जो चैप्टर के एंड में आएगा उसमें आपको पूछ सकते हैं। तो आपको डेली प्रैक्टिस पेपर दिए जाएंगे ताकि आप क्लास में जो सॉल्व कर रहे हो वो तो करो, होमवर्क के लिए daily practice paper is a sort of homework, ये आपके होमवर्क के लिए है जो आपने जरूर सॉल्व करना चाहिए। अब डेली प्रैक्टिस पेपर के अलावा आपका टेस्ट कंडक्ट किया जाता है और ये टेस्ट वीकली बेसिस पे कन्वर्ट होता है। किस पे होता है? वीकली बेसिस पे आपका टेस्ट कंडक्ट किया जाता है। ये टेस्ट आपको हेल्प करेगा टू एनालाइज कि आप कहां गलत जा रहे हो। आता सब कुछ है लेकिन सर जब मैं सॉल्व करने बैठ रहा हूं ना, या मैं सॉल्व करने बैठ रहा हूं ना, थोड़ा एडजस्टमेंट मेरे को दिक्कत जा रही है। यह आपको पता कब चलेगा? जब आप टेस्ट दोगे। परफेक्ट। तो ये टेस्ट आपकी एक तो परफॉर्मेंस इशू जो एग्जाम के पहले एंजाइटीज आती है, ये सब आता है, ये टेस्ट आपको हेल्प करेगा कि आपको वो सब दिक्कतें बोर्ड्स में ना आए। परफेक्ट गाइस। अब सर हमको ना लगता है कभी-कभी कि यार हमारा सिलेबस टाइम पे खत्म होगा या नहीं होगा। अरे राजा सुनो, आपका स्केड्यूल में आपके रेगुलर क्लासेस होंगे, वो भी अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स आपका फोर डेज अ वीक होगा और बाकी के दो दिन आपको उसका प्रैक्टिस पेपर दिया जाएगा बहुत ज्यादा, ताकि आप सॉल्व करो और आप अच्छे से स्ट्रॉन्ग करो अपना मैथ्स। बाकी के दो दिन जब मैथ्स नहीं रहेगा तब क्या चलाया जाएगा, इंग्लिश। उसके बाद आपका अकाउंट्स वीक में सिक्स डेज है। कितने दिन है? छह दिन आपका अकाउंट्स है, जिसमें मैं सैटरडे के दिन आपके वीकली डाउट्स लूंगा और फिर चैप्टर खत्म होने के बाद भी डाउट्स लूंगा। उसके बाद if I talk about economics, आपके पास बेस्ट डुओ है जतिन सर और लव सर का, जो आपके क्लास टेकअप करेंगे अल्टरनेट डेज। एंड आपका बीएसटी भी Disha ma'am the queen of BST, alternate days आपका क्लास टेकअप करेंगे। तो राजा आपका कोर्स तो बोर्ड्स के तीन या चार महीने पहले ही खत्म हो जाना है। उसके बाद तो आपके रिवीजन ही रिवीजन शुरू हो गया। अब सर रिवीजन से हमको ध्यान आया, आप बुक कवर करोगे, पीवाईक्यू कवर करोगे, सैंपल पेपर। राजा हर फैकल्टी, हर फैकल्टी जब वो क्लास में टेकअप कर रहा है, वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी लिए जाएंगे, सैंपल पेपर भी लिया जाएगा, एमसीक्यूज भी कवर किए जाएंगे, असर्शन और रीजनिंग भी कवर किया जाएगा। भाई साहब हर चीज कवर की जाएगी। और उसके अलावा हर फैकल्टी, हर फैकल्टी का अपने अपने सब्जेक्ट का कोई ना कोई रेफरेंस बुक रहता है। लाइक अकाउंट्स के लिए I refer TS Grewal, तो आपका टीएस ग्रेवाल पूरा का पूरा कवर किया जाएगा। अब कुछ बच्चे अगर डीके गोयल पढ़ते हैं तो राजा TS Grewal DK Goyal level लगभग सेम है। डीके आपने एक बार टीएस ग्रेवाल सॉल्व कर लिया, आपको डीके गोयल पूरा पूरा जम जाएगा। हमारा अश्योरेंस, मेरा अश्योरेंस, परफेक्ट। और अगर आपको उसके कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन में डाउट है, आप गूगल फॉर्म फिल कर दीजिए, आपका डाउट का आंसर मैं करूंगा लाइव। इससे ज्यादा कमिटमेंट आपको क्या दूं जिंदगी में, बता दो। परफेक्ट। पीवाईक्यू, प्रीवियस ईयर के question, sample paper, MCQ, assertion and reasoning और एक पर्टिकुलर रेफरेंस बुक। और टीएस ग्रेवाल इकलौती नहीं, अगर मुझे कुछ क्वेश्चंस डीके गोयल के अच्छे लग रहे हैं तो मैं कुछ क्वेश्चंस डीके गोयल से भी लूंगा और मैं कुछ क्वेश्चन तुलसियान से भी लूंगा। तो हर फैकल्टी अपना रेफरेंस बुक पूरा कवर करता है और अलग-अलग जगह से जो अच्छे-अच्छे क्वेश्चंस है वो पिक करके आपके लिए लाता है, ताकि आप एक तगड़ा लेवल का प्रिपरेशन कर सको। जब आपका प्रिपरेशन तगड़ा है तो आपका पेपर तो आपको हमेशा लगेगा बहुत इजी है यार। परफेक्ट। इसके अलावा लाइव मेंटरिंग, आपको लाइफ में थोड़ा बहुत दिक्कत कभी ना कभी रहता ही है, आप लाइव में हमसे पूछ सकते हो आपकी क्या दिक्कतें हैं। लाइक आपको लग रहा है कि सर मेरे को ये कुछ नहीं समझा रहे, बता देंगे राजा। At times faculties career advice भी देते हैं। बेटा ये देखो, जो एक ऑफलाइन बैच में होता है वो ऑनलाइन बैच में होगा ही होगा। उसके अलावा जो एड ऑन चीजें हैं वो। अब सर यहीं पे आपका खत्म हो गया क्या? नहीं, If I talk about economics और बीएसटी, दोनों ही सब्जेक्ट में आपको हैंड रिटन नोट्स दिए जाएंगे। इकोनॉमिक्स हो कि बीएसटी हो, दोनों में आपको हैंड रिटन नोट्स दिए जाएंगे। अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो आपको फॉर्मूला शीट्स दिए जाएंगी जो आपको हेल्प करेगी प्रॉब्लम को डे वन से इजीली टेकअप करने से। और अकाउंट्स में आपको समरी दी जाएगी, ये हुआ तो ऐसा करना, ये हुआ तो ऐसा करना। ये पूरी समरी जो आप खुद बनाते हो अपने रजिस्टर में, that will be provided by me, by us in the live class. तो ये समरी आपको एग्जाम के पहले, आपके यूनिट्स के पहले हेल्प करेगी टू रिकैप एवरीथिंग। ये फॉर्मूला आपको हेल्प करेंगे टू रिवाइज द मैथ्स, और ये हैंड रिटन नोट्स आपको हेल्प करेंगे to summarise the whole content. अब इंग्लिश वाले मैम तो अलग लेवल के हैं, आपको तो उनके बारे में पता ही है, इतने अच्छे से पढ़ाते हो यार, बाय गॉड। इंग्लिश जैसा सब्जेक्ट ऑनलाइन पढ़ाना और उसमें भी उनका मास्टरी होना, it's a very big thing. So English वाले ma'am but obvious will take up the things smoothly for you. और इंग्लिश जैसा सब्जेक्ट आपका Kautilya batch के अंदर इंक्लूडेड है। अब सर मतलब इंग्लिश भी है क्या? हाँ, कोर भी और अप्लाइड भी दोनों है क्या? सर हमने अगर इस बैच का एक्सेस लिया तो हम कोर भी पढ़ सकते हैं, अप्लाइड भी पढ़ सकते हैं। अरे बेटा बिल्कुल आपकी इच्छा, अनलिमिटेड टाइम्स, अनलिमिटेड टाइम्स पढ़ सकते हो। परफेक्ट राजा। सो मुझे नहीं लगता है कि आपको 95% लाने से कोई रोक सकता है, वो भी मिनिमम। बट आपको 95% लाने से सिर्फ एक ही इंसान रोक सकता है, वो आप खुद है। अगर आप खुद डिसिप्लिन नहीं रहेंगे, अगर आप खुद लेजीनेस दिखाएंगे, आप अपने डाउट्स नहीं पूछेंगे, तो राजा कैसे पता चलेगा? आखिर at the end of the day 10 में से 9 लोग डाउट्स फिलअप कर रहे हैं, 10 में से 9 लोग मेहनत कर रहे हैं, तो वो 9 के 9 लोग will score definitely 95 plus. But राजा वो जो एक बच्चा है ना, वो 90, 85 ऐसे मार्क्स score करेगा परसेंटेज में, 85%, 90%, बिकॉज उसका लेजीनेस है। अगर वो लेजीनेस हट गया और डिसिप्लिन आ गया कि नहीं भाई आज हमने पढ़ा है इतना तो हमको पढ़ के आज खत्म करना है, खत्म बात, तो राजा आपको 95% प्लस लाने से कोई रोक नहीं सकता। That's our commitment. अगर आप हम पे ट्रस्ट करते हैं और अगर आप हमारा एफर्ट की वैल्यू करते हैं तो आप फॉर श्योर पढ़ेंगे डिसिप्लिन तरीके से और आप अच्छे मार्क्स जरूर score करेंगे। ठीक है राजा? सो होप सो आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आया होगा कि how Kautilya batch can help. ये एक इन डेप्थ बैच है जो आपको हर चीज की कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग देगा, टू द डेप्थ क्वेश्चंस होंगे, कंप्लीट प्रिपरेशन होगा, वो भी आपका एग्जाम के 3 या 4 महीने पहले कंप्लीट कराया जाएगा। उसके बाद आपके रिविजनरी सेशंस होंगे। आप देख सकते हैं पिछले बार भी हमने PYQ series, sample paper series, one shot marathon batch सब कवर किया हुआ है। ये सेम चीज इस बार इस बैच के अंदर रहेगी। And yes, the best in the class and the best in the house faculty will take up your Kautilya batch. See you all in the batch. This is C. Rishabh Arora signing off.